नमस्कार दोस्तों, welcome to J M R study YouTube channel. आज हम लोग इस वीडियो में क्लास टेंथ के ये N C R T solution का प्रश्नावली 1.2 को देखेंगे। हमारा फर्स्ट नंबर सवाल है, निम्नलिखित संख्याओं को अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में व्यक्त कीजिए। यानी जो संख्या आपको दिया गया है उसे हमें अभाज्य गुणनखंड के गुणनफल के रूप में व्यक्त करना है। तो चलिए कैसे इसको बनाते हैं। जैसे हमारा फर्स्ट सवाल है 140 का गुणनखंड करना है, तो 140 का करेंगे तो दो से सत्तर, फिर दो से लगाएंगे इसमें तो क्या हो जाएगा पैंतीस का जाएगा, फिर यहाँ पाँच से पाँच सते पैंतीस, यानी इसे हमें क्या करना है गुणनफल के रूप में सजा देना है अभाज्य गुणनखंड का। तो 140 बराबर दो इसमें डबल है तो दो का स्क्वायर गुने पाँच है तो पाँच गुने में सात, ये हो जाएगा मेरा आंसर इसका। उसी प्रकार से एक सौ छप्पन का निकालिएगा तो एक सौ छप्पन का दो से लगाएंगे यहाँ तो दो सते चौदह, दो अट्ठे सोलह, फिर दो से लगाएंगे दो तिहाई छः, दो नमा अठारह, फिर तीन से लगाएंगे तो तेरह तिया उनचालीस। अब यहाँ पर एक सौ छप्पन का अगर लिखे हम, यहाँ क्या हो जाएगा इसका गुणनफल के रूप में दो को दो है तो दो का स्क्वायर गुने थ्री और गुने में तेरह हो जाएगा। ये मेरा इतना राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर देखते हैं, अड़तीस दो सौ पच्चीस है, अड़तीस पच्चीस है तो अड़तीस पच्चीस का अगर हम देखें तो चूँकि लास्ट में पाँच है तो पाँच से भी लगा सकते हैं इसमें, पाँच सते पैंतीस और यहाँ पर हो जाएगा पाँच सते पैंतीस हो गया और तीन दो हो गया, आ, तीन दो तो यहाँ हो जाएगा पाँच सते पैंतीस है ना, पैंतीस और यहाँ पर तीन दो पाँच छः तीस और यहाँ पर पचा पच्चीस हो जाएगा, पाँच छः तीस और पचा पच्चीस। फिर यहाँ पर क्या करेंगे पाँच से लगाएंगे, पाँच इकाई पाँच और पचा पच्चीस, फिर यहाँ पर पाँच तिहाई पंद्रह। अब यहाँ फिर तीन से लगेगा तीन पचे पंद्रह, तीन एकम तीन, फिर यहाँ तीन से लगाइएगा तो सत्रह तिया का इक्यावन। अब यहाँ पर अड़तीस पच्चीस बराबर में क्या हो जाएंगे आपके पास, अड़तीस पच्चीस का जो गुणनखंड के रूप में लिखेंगे तो ये हो जाएगा पाँच का स्क्वायर गुने तीन का स्क्वायर और गुने में सत्रह, ये मेरा हो जाएगा आंसर। नेक्स्ट है पाँच हज़ार पाँच का निकालना, तो पाँच हज़ार पाँच का पहले पाँच है लास्ट में तो पाँच से लगाइए, पाँच एकम पाँच जीरो जीरो पाँच एकम पाँच। फिर यहाँ पर चूँकि एक है तो पाँच से लगेगा नहीं, सात से लगाते हैं, सात एकम सात और दस में से सात जाएगा तीन जीरो, सात चौक अट्ठाईस और सात तिरी इक्कीस। फिर यहाँ पर अब सात से लगेगा नहीं, ग्यारह से लगाना पड़ेगा, तो ग्यारह से लगाएंगे तो ग्यारह एकम ग्यारह और ग्यारह तिहाई तैंतीस, यानी कहने का मतलब हो गया कि पाँच हज़ार पाँच, पाँच हज़ार पाँच बराबर में क्या हो जाएगा पाँच गुने सात गुने ग्यारह गुने तेरह हो जाएगा मेरा आंसर। नेक्स्ट है <clears throat> चौहत्तर उनतीस, <clears throat> निकालना है, इसका गुणनखंड निकालना है। तो चलिए सत्रह से पहले लगाएंगे, तो सत्रह से लगाएंगे यहाँ पर तो क्या होगा, सत्रह चौका अड़सठ और सत्रह तिया इक्यावन, सत्रह सते एक सौ उन्नीस हो जाएगा। फिर सत्रह से लगाने के बाद आपका जो है उन्नीस से लगेगा, इसमें आप भाग दे करके देख सकते हैं, उन्नीस से लगाएंगे तो यहाँ उन्नीस दूना अड़तीस, उन्नीस तिया संतावन हो जाएगा। फिर यहाँ पर क्या करेंगे, तेईस है तो तेईस से तेईस से लगेगा। यहाँ पर कहने का मतलब हुआ कि चौहत्तर उनतीस बराबर क्या हो गया, चौहत्तर उनतीस बराबर में हो गया सत्रह गुने उन्नीस गुने तेईस, ये हो जाएगा अभाज्य गुणनखंड के रूप में। तो पहला सवाल को हम लोगों ने देखा कि किस तरह से एलसीएम मेथड या फैक्टराइज गुणनखंड करना था 140 का, एक सौ छप्पन का। तो इस तरह से हम लोगों ने इसको निकाल करके और जितना भी फैक्टर, जैसे पाँच का पाँच दो बार है तो पाँच का स्क्वायर, तीन दो बार है तो तीन का स्क्वायर और गुने में सत्रह कर देंगे, ये हो जाएगा गुणनखंड के रूप में हो गया, अभाज्य गुणनखंड के गुणनफल के रूप में हो गया। अब चलते हैं सेकंड नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, सो समझिएगा। सेकंड नंबर क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि यदि पूर्णांकों के निम्नलिखित युग्मों के एलसीएम और एचसीएफ निकालना है, क्या निकालना है, एलसीएम और एचसीएफ निकालना है और हमें क्या करना है, प्रूफ भी करना है। इसे क्या करना है, प्रूफ भी करना है। चलिए देखते हैं, पूर्णांकों के निम्नलिखित युग्मों के एलसीएम और एचसीएफ ज्ञात कीजिए तथा इनकी जांच कीजिए कि दो संख्याओं का गुणनफल बराबर जो होता है वो क्या होता है, दो संख्याओं का गुणनफल बराबर होता है एलसीएम गुने एचसीएफ का। तो चलिए इसको हम प्रूफ करते हैं। छब्बीस और इक्यानवे है, तो पहले क्या करेंगे हम छब्बीस का निकालेंगे। अच्छा, इसे दो विधि से हम बना सकते हैं, यानी एक तो यह हो सकता है कि पहले दोनों का अलग अलग पहले एलसीएम निकाल लें और एचसीएफ निकाल लें, चूँकि दो संख्या मेरे पास छब्बीस और इक्यानवे है, तो एक मेथड तो यह है कि अलग अलग निकालने का, कि छब्बीस और इक्यानवे का लौसा निकाल दीजिए और छब्बीस और इक्यानवे का मौसा निकाल दीजिए, फिर छब्बीस से इक्यानवे में गुना करके लौसा से मौसा में गुना करके प्रूव कर देंगे। और एक है कि एक ही साथ जैसे गुणनखंड विधि से हम बना लेते हैं कि दोनों ही लौसा और मौसा दोनों निकाल लेते हैं। तो चलिए फैक्टराइज कीजिए छब्बीस का, छब्बीस का फैक्टराइज करेंगे तो दो से तेरह दूना छब्बीस, और यहाँ पर छब्बीस बराबर क्या हो गया, दो गुने तेरह हो गया। चलिए अब यहाँ देखते हैं इक्यानवे है तो इक्यानवे का निकालेंगे तो चूँकि सात से ही लगेगा, तेरह सते इक्यानवे, तो इक्यानवे बराबर क्या हो गया, सात गुने तेरह। तो यहाँ पर तेरह दोनों में कॉमन है तो इसका जो मौसा हो जाएगा, यानी यहाँ पर मौसा जो हो जाएगा मेरे पास वो क्या हो जाएगा, मौसा बराबर में हो जाएगा मेरे पास तेरह। मौसा जो हो गया वो मेरे पास कितना हो गया, तेरह हो गया। मौसा बराबर हो गया तेरह। और लौसा क्या होता है, लौसा जो हो जाएगा मेरे पास वो हो जाएगा आपका क्या, लौसा बराबर, चूँकि दोनों में तेरह कॉमन है तो पहले तो तेरह होगा और जो कॉमन नहीं है उसको भी तो दो और गुने में सात। अब इस सबको गुना कर दीजिए, तेरह दूना छब्बीस और छब्बीस सत्ते तो सात छक बयालीस के दो और यहाँ पर सात दूनी चौदह चार अट्ठारह, यानी कितना हो जाएगा एक सौ बिरासी हो जाएगा पहला, यानी इसका जो <clears throat> मौसा हो जाएगा मेरे लौसा हो जाएगा वो एक सौ बिरासी और मौसा हो गया तेरह। तब यहाँ पर क्या करना है, इसलिए संख्याओं का गुणनफल, संख्याओं का गुणनफल, गुणनफल बराबर में क्या होता है, एलसीएम गुने एचसीएफ, यानी संख्या मेरे पास है छब्बीस गुने इक्यानवे और बराबर में गुना कर देना है क्या, लौसा गुने मौसा, तो तेरह गुने एक सौ बिरासी। यदि आप इसका गुना करते हैं तो आपको छब्बीस से इक्यानवे में गुना कीजिएगा तो कितना आ जाएगा तेईस सौ छियासठ, और इसमें भी तेरह से एक सौ बिरासी में भी गुना कीजिएगा तो आ जाएगा तेईस सौ छियासठ। इस तरह से मेरा क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। तो समझ गए इस क्वेश्चन को, कुछ नहीं था, दोनों का गुणनखंड विधि से हम लस और मसा निकाल देंगे और निकालने के बाद दोनों को लस से मसा में गुना और पहली संख्या से दूसरी संख्या में गुना कर देंगे। नेक्स्ट देखते हैं सवाल जो हमारे पास है वह है पाँच सौ दस है, पहला है पाँच सौ दस, तो पाँच सौ दस का पहले निकालेंगे, पाँच सौ दस का दो से दो दूनी चार, दो पंचे दस और दो पंचे दस, दो सौ पचपन हो जाएगा। फिर दो यहाँ पर पाँच से लगेगा पचास पच्चीस और पाँच एकम पाँच, फिर यहाँ पर तीन से लगेगा सत्रह तिया का इक्यावन, तो यानी पाँच सौ दस बराबर में क्या हो गया, आप देख सकते हैं दो गुने पाँच गुने तीन गुने सत्रह। अब यहाँ बिरानवे बराबर क्या हो गया, फिर दो से यहाँ लगेगा ही, तो दो से लगाएंगे तो दो से यहाँ पर हो जाएगा दो चौका आठ, है ना, दो छक बारह, छियालीस दूना बिरानवे, फिर दो से दो दूनी चार तेईस, तो यहाँ कितना हो गया बिरानवे बराबर हो गया मेरे पास दो गुण का स्क्वायर कर देंगे, क्योंकि दो दो बार है तो दो का स्क्वायर गुण गुणनखंड के रूप में, अभाज्य गुणनखंड के रूप में लिखना है इसको, तो दो का स्क्वायर गुने में क्या हो जाएगा तेईस। अब यहाँ देखें तो मेरे पास क्या हो जाएगा, यहाँ बनाते हैं इसका रूप में कि देखिए लौसा जो हो जाएगा इसका अगर हम पहले मौसा निकालें तो मौसा देखिए दोनों में कॉमन क्या है, दो यहाँ भी कॉमन है और दो का स्क्वायर है, फिर भी तो यहाँ पर दो होगा ही, तो मौसा इसका कितना हो गया दो, मौसा जो हो गया मेरे पास वह कितना हो गया दो हो गया। और उसके बाद यहाँ लौसा अगर देखें हम, लौसा देखें तो लौसा मेरे पास क्या हो जाएगा, सो देखिएगा लौसा जो है दोनों में सबसे बड़ा पावर तो दो का स्क्वायर लेंगे, उसके बाद यहाँ पर क्या हो जाएगा पाँच गुने तीन गुने सत्रह और गुने में तेईस, अगर गुना कर दीजिए तेईस बराबर में आपके पास जो वैल्यू आएगा वह कितना आ जाएगा, सबका गुना करने के बाद इस सब का जो एलसीएम आ जाएगा तेईस चार सौ साठ, यानी तेईस हज़ार चार सौ साठ। पहले दो दूनी चार पंचे बीस तिहाई साठ, साठ से सत्रह में गुना और उससे तेईस में गुना कीजिएगा तो आपका आंसर इतना आ जाएगा। अब हमें तो प्रूफ करना है, क्या करना है, साबित करना है। तो साबित क्या करना है, पहली संख्या गुने दूसरी संख्या, यानी संख्याओं का गुणनफल, संख्या का गुणनफल और बराबर में क्या करना है, एलसीएम गुने एचसीएफ। तो संख्या मेरे पास है पाँच सौ दस गुना बिरानवे बराबर में क्या हो जाएगा, लस गुने मस, यानी तेईस चार सौ साठ गुने दो। अब इस दोनों में अगर हम गुना करें तो मेरे पास आप देख सकते हैं, पहले इसको ही गुना कर दे, दोनों बराबर आएगा ही। अगर आप कीजिएगा तो यहाँ क्या हो जाएगा, तेईस चार सौ साठ से जीरो, दो छक बारह, दो चौका आठ एक नौ, दो तिहाई छः और दो दूनी चार, छियालीस बिरानवे जीरो। तो ये भी आ जाएगा छियालीस बिरानवे जीरो। गुना करके आप देख सकते हैं दोनों आप में आपस में प्रूव्ड हो जाएगा। अब देखते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है तीन सौ छत्तीस और तीन सौ छत्तीस है और चौवन है। तो तीन सौ छत्तीस का पहले निकालेंगे, तीन सौ छत्तीस, तीन सौ छत्तीस का हम निकाल रहे हैं यहाँ पर गुणनखंड विधि से हमें निकालना है। तीन सौ छत्तीस दो से लगाएंगे तो दो इकाई दो, दो छक बारह और दो अट्ठे सोलह, फिर दो से लगाइए दो अट्ठे सोलह, दो चौका आठ, फिर दो से यहाँ लगाएंगे तो क्या हो जाएगा, दो चौका आठ, दो दूनी चार, फिर दो से लगाएंगे तो दो से इक्कीस दूना बयालीस, फिर तीन सते इक्कीस। यानी कहने का मतलब है कि तीन सौ छत्तीस का अगर हम देखें तो गुणन अभाज्य गुणनखंड के रूप में इसे हम निकालते हैं तो एक दो तीन चार, यानी दो कितना है चार, और गुने में तीन और गुने सात हो जाएगा। दूसरा है चौवन का निकालते हैं तो चौवन का दो से सत्ताईस गुना, फिर दो से तीन से लगेगा तीन नमा सत्ताईस और तीन तिहाई नौ, तो चौवन बराबर मेरे पास आ गया दो गुने तीन के पावर तीन। अब यहाँ अगर हम देखें तो मौसम मेरे पास क्या हो जाएगा, सो देखिएगा इस सवाल का इधर बना रहे हैं हम, यानी इस सवाल का जो मौसा क्या हो जाएगा, तो मौसा देखिए दोनों में जो कॉमन होता है सो होता है, तो यहाँ तीन भी है और दो भी है, तो दो गुने तीन यानी कितना हो जाएगा छः हो जाएगा, इसका मौसा हो जाएगा छः। और लौसा क्या होगा, जो दोनों में बड़ा पावर होता है, गुणनखंड के रूप में अगर बनाइएगा तो याद रखिएगा कि जो दोनों में बड़ा पावर होता है वही होगा, जो दोनों में बड़ा पावर है। तो दो के पावर चार है तो पहले लेंगे दो के पावर चार, तीन के पावर तीन है तो तीन के पावर तीन, और सात नहीं मिला तो सात। अब इस सब का यदि आप गुना करते हैं तो मेरे पास जो लौसा निकल जाएगा वो आ जाएगा, देखिए दो के पावर चार का मतलब क्या होगा, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, दूनी सोलह, और तीन तीन नौ का मतलब तीन के पावर तीन का मतलब सत्ताईस, तो सोलह से सत्ताईस में गुना और उसमें सात से गुना तो मेरे पास आ जाएगा कितना, तीस चौबीस आ जाएगा। ठीक है, गुना करके आप देख सकते हैं।
अब इसे क्या करना है, प्रूफ कर देना है, साबित करना है कि लस गुने मस यानी एल सी एम गुने एच सी एफ बराबर में संख्याओं का गुणनफल। कोई दिक्कत नहीं, पहले ये या बाद में, उससे मतलब संख्याओं का गुणनफल हो जाएगा। अब कर दीजिए गुणनफल, क्या है संख्याओं का गुणनफल, तो लस गुने मस, तो लस मेरे पास कितना है तीस चौबीस और मस कितना है छः, बराबर में लस गुने संख्याओं का गुणनफल, तो संख्याओं का गुणनफल मेरे पास संख्या कितना कितना है तीन सौ छत्तीस गुना में चौवन। अब यहाँ देखिएगा, चूँकि इसी का हम छः से, चूँकि एक अंक का गुना है तो छः चौक चौबीस के चार, छः दूनी बारह, दो चौदह और छतरी अठारह, यानी अठारह एक सौ चवालीस आ जाएगा मेरे पास। तो जब ये अठारह एक सौ चवालीस है तो ये भी आ जाएगा अठारह एक सौ चवालीस, मेरा हो जाएगा आंसर। तो इस तरह से हम लोगों ने इस सवाल को भी देख लिया कि लसो और मसो निकाल करके दोनों को प्रूफ भी करना था, हम लोगों ने देख लिया। अब आगे देखते हैं, अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा निम्नलिखित पूर्णांकों के एच सी एफ और एल सी एम, वही बात निकालना है। यहाँ तो एक स्टेप कम ही करना है, बिकॉज यहाँ पर क्या करना था, लौसा मौसा निकाल के उसको प्रूफ भी करना था, लेकिन यहाँ पर आपको केवल और केवल लौसा और मौसा निकाल देना है। और सबसे परफेक्ट क्या विधि बता रहा है, अभाज्य गुणनखंड विधि से। तो चलिए हम लोग बनाते हैं। पहला है बारह, बारह का निकालेंगे तो दो छक बारह, दो तिहाई के छः, तो यहाँ बारह बराबर क्या हो गया, दो का स्क्वायर गुने में तीन, ठीक है, दो का स्क्वायर गुने में तीन। अब यहाँ देखते हैं पंद्रह का निकालते हैं तो तीन पचे पंद्रह, यानी पंद्रह बराबर हो जाएगा मेरे पास तीन गुने में पाँच। उसके बाद इक्कीस है तो इक्कीस का निकालते हैं तो तीन सत्ते का इक्कीस, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा मेरे पास इक्कीस बराबर में हो जाएगा तीन गुने सात। अब देखिएगा एक बात यहाँ पर याद रखना है, अभाज्य गुणनखंड विधि में मौसा जब निकालते हैं तो देखना है कि मौसा में सबसे लोएस्ट पावर जो सब में हो, तो जैसे अगर यहाँ देखें दो के स्क्वायर है लेकिन इस सब में है ये नहीं है तो दो को नहीं लेंगे, तीन है तो सब में तीन तीन है तो इसका मौसा कितना हो जाएगा तीन हो जाएगा, यानी मौसा कितना हो जाएगा तीन। और लौसा के लिए क्या है करना, लौसा के लिए हाईएस्ट पावर लेते हैं, सबसे बड़ा पावर। तो अगर दो का स्क्वायर है कहीं है ही नहीं है फिर भी दो का स्क्वायर हो जाएगा, तीन देखे तो सब में तीन तीन ही है तो तीन हो जाएगा, और पाँच और सात, यानी जो मिलेगा उसमें बड़ा पावर और जो नहीं मिलेगा उस सबको लिख देना है। अब कर दीजिए चार तेईस बारह पंचे साठ, और साठ से सात में गुना कीजिएगा तो कितना आ जाएगा चार सौ बीस, इसका राइट आंसर आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं हम, यहाँ पर सत्रह तेईस सत्ताईस है, इसमें तो कुछ भी कॉमन है ये नहीं है, यानी सत्रह का क्या हो जाएगा सत्रह ही होगा गुने एक, और तेईस का लीजिएगा तो क्या हो जाएगा तेईस गुने एक, और उनतीस का लीजिएगा तो उनतीस गुना एक, चूँकि इसमें कुछ भी कॉमन नहीं है तो मौसा क्या हो जाएगा सब में क्या है एक एक कम से कम तो है तो एक हो जाएगा, और लौसा सब का गुणन फल कर दीजिए, सत्रह गुने तेईस गुने उनतीस। तो सत्रह, तेईस और उनतीस का यदि आप गुना करते हैं तो आपके पास आ जाएगा ग्यारह हज़ार तीन सौ उनचालीस। आप गुना करके देख सकते हैं, गुना हो जाएगा, आप कर लीजिएगा गुणनफल इतना। चलिए अब आगे देखते हैं, थर्ड नंबर क्वेश्चन है मेरे पास आठ, नौ और पच्चीस। आठ, नौ और पच्चीस का निकालना है तो आठ का आप जानते हैं कि आठ का क्या हो जाएगा, दो का पावर तीन और कुछ नहीं है गुना एक। उसी प्रकार नौ का अगर देखें तो तीन का स्क्वायर गुना में एक, ऐसा तो कर सकते हैं, और पच्चीस बराबर हो गया पाँच का स्क्वायर गुना में एक। तो इसमें भी जो मौसम हो जाएगा मेरे पास वो क्या हो जाएगा एक। एच सी एफ क्या हो जाएगा एक, बिकॉज सब में एक एक है, बिकॉज यहाँ दो है, तीन है, पाँच है, कोई भी कॉमन नहीं है, इसलिए मौसम मेरा पास एक हो जाएगा। और लॉसा जो हम लिखेंगे वो सबका वही बात गुना कर दीजिए, आठ गुने नौ गुने पच्चीस। आप जानते हैं यहाँ पर गुना कर देंगे, पच्चीस अठे दो सौ, दो सौ नमा अठारह सौ, यानी पच्चीस से पहले आठ में गुना कर दीजिए, पच्चीस अठे दो सौ और दो सौ से नौ में गुना कर दीजिए तो अठारह सौ, यानी इसका ये लॉसा हो जाएगा। तो इस तरह से हम लोगों ने कुछ प्रमुख सवालों को देखा। यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो please J M R study YouTube channel को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिए। इसका सेकेंड पार्ट हम जल्द ही अपलोड करेंगे। Thank you.